न्याय की गुहार लगा रहा पीड़त पुलिस नहीं करही सुनवाई पूरपाशत के साथ पांच लोगों ने दलत युवक के साथ की थी कुछ समय पहले मालपीट कैंट थाने शित्र के अंतरगत विकत 12 दिसंबर को गुलाब गंच निवासी का दलत युवक के साथ हुई मालपीट के मामले में पुलिस से न्याय की गुहार वो लगा रहा है उसके साथ दबंगों ने एक गुठ होकर मालपीट की इसे उसकी हड़ी फ्रेक्चर हो गई इतना ही नहीं पेड़ित के सर पर लुहांगी से हमला भी किया गया इस घटना से लगवेग 20 दिन गुजर जाने के बाद भी पुलिस ने आरुपियों पर मामला दर्जों नहीं किया जब भी वो थाने जाता है तो उसके साथ सही बरताब नहीं किया जाता दरसल मामला यह है कि प्रार्थी नवल संग जाता पुत्र मांगिला निवासी गुलाब गंज थाना कैंट का रहने वाला है पीड़त का कहना है कि उसने सिद्फ राशन पर्ची में उसकी पतिनी का नाम जड़बाने के लिए एकसे एक्यासी पर सिकायत की थी शिकायत को कटभाने के लिए प्रार्थी के पास पार्षद मनीश शर्मा का फोन आया कि तुम शिकायत कटभा देना इसके बाद इंदोर में पुताय का काम छोड़कर वो गुना आया और गुना आने के बाद उसे पारशद ने अपने घर पर बुला कर जाती सूचक गालियां दी मना किया तो पूर्व पारशद मनीश शर्मा उसके पिता और उनके साथ ही सुन्दर शर्मा जीतू सूरश शर्मा आदी ने मिलकर लाठी लुहांगी से मार पीट की इस मामले में पीडित ने पुलिस उचत कारवाही का नियाय दिलाने की मांग की है घटना में नवल के सर में गंभीर चोटे आने से काफी खून निकला और चेस्ट के उपर हड़ी फ्रेक्चर हो गई अस्पतार में 17 दिसमर 2021 को छुटी हुई जिसके 20 दन होने के बाद सुनवाई ना होने पर आविदा के द्वारे 181 से हम हल प्लाइन पर शिकायत की गई अब फर्यादी अपने साथ हुई आन्याय के लिए न्याय की गुहाल लगा रहा है किस बात को लेके माल पीट हुई थी तो वह अब निलुक जड़वाने थी मेरे को में इंदोर ता इंदोर से लुँ उस नहीं बुलवाए था कि कियो ने यह कुई है कियो मगा दिया कि लिया इन शπα्या नियुक्तर वेके तो सकत्व में थाड़ देन कियो मघा दिया habitat 훨씬 अगयर ताट कीयों बचावाहिए हम तो प्यर मे यह है ताइरी के कितना संध वो गया आज गुएVideo कि मेरे को बीज़ दिनों beginners बाहरा तारीख से हैनों कोई भी तारवाई ने जना या पाराई भी नहीं दे रहा है ना कुछ भी नहीं दे जो आए जार चल लेगे जार चल लेगे ते पिकली नहीं चल रहा है भागा देजिए